देवांश शेरू को लेकर अपने घर के सामने बने कच्चे बातरूम में ले जाता है, वहाँ खुद भी नाता है और शेरू को भी नहलाता है, तबी अचानक से देवांश के पीछे एक साया आ जाता है, और अचानक से उसकी चड़ी को गायब कर देता है, देवांश जब उठने का नाम ही नहीं लेता, बेटा देवांच उठ जाओ स्कूल के लिए लेठ हो जाओगे, उघजा बेटा, देख तेरे लिए मैंने क्या क्या बनाया है, इतने सारे पक्वान बनाये हैं, अरे मा उठता हुना अभी स्कूल जाने में बहुट टाइम है, नहीं बेटा, बहुत लेट हो गया है, आठ बच गये हैं उठो फिर थोड़ी देर बाद निर्मला जाके देखती है कि देवांच अभी भी सो रहा है ये भगवान, सूरज सिर्पे आ गया है, स्कूल का टाइम हो गया है, ये लड़का अभी भी नहीं उठा हम, इसको उठाने का अब बस एक ही तरीका है तभी निर्मला जोर-जोर से चिलाने लगती है और कहती है देवांच बेटा, शेरू नहीं मिल रहा, पता नहीं कहां चला गया है देवांच जट से उठ जाता है और पूछता है क्या हुआ मा? देवांच शेरू को ढूडते हुए बाहर आजाता है और देखता है कि शेरू बाहर ही होता है मा, तुमने मुझे जूट बोल के जगाया ना, शेरू तो यहीं था बेटा, तो मैं क्या करती? तुम उठने का नाम ही नहीं ले रहे थे तुम मुझे लगा तुम शेरू से बहुत प्यार करते हो उसके खो जाने का बहाना लगाती हूँ तो तुम उठ जाओगे चलो अब जल्दी से नहालो पहले ही स्कूल के लिए इतना लेट हो चुके हो तुम क्या मा तुम भी जानती हो दरसल शेरू देवांश को सड़क पर मिला था जो बहुत भूका प्यासा था देवांश उसे अपने घर ले आया था तब से शेरू देवांश के साथ ही रहता था चल शेरू आज मैं तुझे भी नहला देता हूँ तुझे भी तो बहुत गर्मी लग रही होगी ना और फिर देवांश शेरू को लेकर अपने घर के सामने बने कच्चे बातरूम में ले जाता है वहां खुद भी नहाता है और शेरू को भी नहलाता है तबी अचानक से देवांश के पीछे एक साया आ जाता है और अचानक से उसकी चड़ी को गायब कर देता है तेवांश जब अपनी चड़ी नहीं पाता तो हैरान हो जाता है और जोर-जोर से अपनी मा को आवास लगाने लगता है मा, मा, मा मिर्मला दोडती हुई आई अरे बेटा क्या हुआ? अरे गायब, ये तो क्या कह रहा है बेटा? चड़ी कैसे गायब हो सकती है? हाँ मा, मैं सच क्या रहा हूँ अरे बेटा, तो ऐसे ही घबरा रहा है तो शेडू को भी अपने साथ ले गया है नहाने जरूर उसी की शरारत होगी तो ऐसे ही परिशान हो रहा है ठीक है, लाती हूँ निर्मला देवांच को दूसरी चड़ी ला कर देती है पर जैसे ही वो दूसरी चड़ी पहनता है तो वो साया फीछे से आके फिर से देवांच की चड़ी गायब कर देता है देवांच के तो मानो पैरों तले जमीन ही किसक गई थी मा एक और चड़ी गायब हो गई क्या एक और गायब हो गई बेटा मुझे तो लगता है आज तेरा स्कूल जाने का मन नहीं है इसलिए सुबह से मुझे तंग कर रहा है तभी तुझे ऐसी शरारते सूज रही है नहीं मा तुम्हारी कसम तुम्हें पता तो है मैं तुम्हारी कसम जूटी नहीं काता सच में मेरी चड़ी फिर से चोरी हो गई ये सुनके निर्मला खुद भी हैरान थी कि आखिर ऐसा क्या हो रहा है निर्मला देवांश को और चड़ी ला कर देती है फिर से वही हुआ चड़ी चोरी हो गई देवांच और निर्मला परिशान थे कि आखिर ये हो क्या रहा है देवांच स्कूल जाने को रेडी तो हो गया था पर परिशान था कि आखिर ये क्या हो रहा है और उसके साथ ही क्यों हो रहा है बेटा तु दूद पी तेरे पिता जी को आने दे मैं उनसे बात करती हूँ इस बारे में तभी दोपैर में देवांश के पिता गोविंद काम से लोटे निर्मला, ओ निर्मला जी आई बहुत भूक लगी हास तो मैं नहा के आता हूँ, जल्दी से खाना लगाओ तुम सुनिये न, मुझे आपसे कुछ जरूरी बात करनी है अच्छा अच्छा बात भी कर ले न, मैं नहा के आता हूँ तुम खाना लगाओ, खाना खाते समय बात कर लेंगे जी तभी गोविंद नहाने के लिए बाहर बने अपने कच्छे बातरूम में चला जाता है नहाते नहाते उसकी भी चड़ी कायब हो जाती है और जैसे ही वो देखता है अरे, ये क्या? मेरी चड़ी कहां गई? कौन ले गया? फिर थोड़ी देर में गोविंद अपनी धोती को बात के बाहर आ जाता है और कहता है निर्मला, सुनती हो! निर्मला, सुनो! मेरे साथ क्या घटना घटी अभी? क्या हुआ जी? मैं नहा रहा था कि अचानक से मेरी चड़ी गायब हो गई क्या? आपकी भी चड़ी गायब हो गई? मैं यही तो बात करने वाली थी आपके साथ आज सुबह सुबह हमारे देवांश के साथ भी ऐसा ही हुआ उसकी तो चार-चार चड़ी चोरी हो गई बेटा घबरा कर स्कूल गया है मैंने उसे समझा बुझा कर जैसे तैसे स्कूल भेजा है तबी अचानक से बाहर पूरे गाउं में हल्ला मच जाता है निर्मला और गोविंद बाहर जाकर देखते हैं तो सारे गाउं वाले इखटा थे गोविंद ने जाकर पूछा क्या हुआ भैया सब इखटा क्यों हुए है और इतना हल्ला क्यों मचा हुआ है तबी गाउं के एक सदस से बिर्जु ने गोविंद को बताया अभी सारे गाउं के आदमी लोग अपने अपने काम से लोट कर घर पहुचके नहने लगे और सारे के सारे गाउं के आदमीयों की चड़ियां चोरी हो गई क्या सब की चड़ियां चोरी हो गई मुझे लगा मेरे घर में ही कुछ भूत लगा हुआ है जो मेरे और मेरे बेटे की चड़ी चुरा रहा है ये बात काउं के सरपंच तक बहुच गई गाउं में सभा बुलाई गई सबने काउं में हो रही चड़ी चूरी के बारे में सरपंच से शिकायत की सरपंच ने सारी बाते सुनी और फिर बोला अरे वो चड़ी सिर्फ तुम लोगों की ही नहीं बलकि आज सुबह नाते टाइम मेरी चड़ी भी चोरी हो गई सारे लोग आपस में बात करने लगे अरे हमारी चड़ी चोरी हुई है तो हुई लेकिन गाउं के सरपंच की चड़ी तक भी पहुँच गया कोई ये तो बहुत बड़ी बात हो गई कि कोई सरपंच की चड़ी तक भी पहुच गया सरकार को इसका कुछ करना होगा मामला बढ़ता ही जा रहा है क्या लगता है आप गाउंवालों को इसके पीछे कौन हो सकता है तभी एक गाउंवाला उठा और बोला सरकार मुझे तो लगता है कि इसके पीछे कोई भूद प्रेथ है हाँ हाँ सरकार मुझे भी यही लगता है तभी सरपंच गोविंद से पूछते हैं गोविंद तुम्हें क्या लगता है सरकार गाउंवाले सही कह रहे हैं मुझे ऐसा महसूस भी हुआ जैसे कोई साया था ये जरूर हमारे गाउं पर किसी आत्मा का साया है सारे गाउं वालों की बात सुनने के बाद सरपंच ने ये फैसला लिया कि भूत को पकड़ने के लिए किसी अच्छे तांत्रिक को बुलाया जाए गाउं वालों ने देरी ना करते हुए उसी दिन पांस के गाउं में बहुत बड़े ज्यानी तांत्रिक को बुलाया तांत्रिक ने अपनी तंत्र विद्या से चड़ी चोर भूत को बुलाया कुछी देर में भूत सामने आ खड़ा हुआ सब लोग भूत को देखके हैरान थे तभी सरपंच ने तांत्रिक से कहा तांत्रिक बाबा आप इस भूत से पूछिए क्या दुश्मनी है इस भूत की हमारी गाउवालों से क्यों ये हमारी चड्डियां चुरा के दहशत फैला रहा है दुश्टात्मा क्या दुश्मनी है तुमारी इन गाउवालों से क्यों परिशान कर रहे हो तुम इन लोगों को ऐसा क्या किया लोगों ने तुमारे साथ जो तुम इनकी चड्डियां जुरा रहे हो मैं दुश्टात्मा नहीं हूँ मैं भी बहुत अच्छा इंसान था पास के ही काउं में मेरा घर था मैं अकेला ही रहता था फिर एक दिन की बात है काउं में मेरा एक चाई का स्टॉल था मैं आते जाते लोगों की मदद किया करता था जिसके पास चाई के पैसे होते मैं पैसे ले लेता और जिसके पास नहीं होते मैं फ्री में उसे चाय पिला देता एक दिन मैं सुबे सुबे अपने घर के बाहर बने कच्चे बातरूम में नहने के लिए गया तभी पीछे से एक कुट्टा आया वो मेरी चड़ी खीच के ले गया मैं उस कुत्ते के पीछे भागता भागता गाउं के बीचो बीच आ गया लेकिन कुत्ता मेरी चड़ी लेकर भाग गया तभी गाउंवालों ने मुझे उस हालत में देखा तो सारे मुझे गालिया देने लगे बोले कितना बेशरम आदमी है कैसे नंगा पूरे गाउं में घूम रहा है अपनी तो इसकी शादी हुई नहीं ना घर ना परिवार का पता है इसकी हमारी औरतों पे गंदी नजर है तभी ऐसी गंदी हरकते कर रहा है मेरी किसी ने एक नहीं सुनी मुझे भगा भगा कर पत्थर मारे जिसकी वज़े से मेरी महत हो गई तब से मेरी आत्मा भटक रही है तब से मैंने कसम खाई ये जमाना कभी किसी का नहीं हो सकता अच्छाई तो बहुत करके देख ली अब बुरा बन के देखते हैं तब से मै लोगों की भी चड़ी नहीं रहने दूँगा इस काओं में और आसपास के हर एक काओं में सब की चड़ीया चुराऊंगा और वो कुता भी मुझे इस कोविंत के घर में दिखा उसके बेटे का अच्छा दोस्त है वो कुता पर तुम ऐसा कैसे कर सकते हो किसी के ससा किसी को कैसे दे सकते हो तभी भूद कुसे में आ जाता है और कोविंत को बोलता है हाँ, तु मुझे मत समझा मुझे क्या करना है और क्या नहीं मुझे ज़ादा गुसा ना दिलाओ वरना तुम्हें यही भस्म कर दूँगा देखो तुम ठंडे दिमाग से काम लो मुझे यकीन है अगर तुम इतनी अच्छे इंसान थे तो तुम पर बुराई जादा देर तक हावी नहीं हो सकती तुम बात को समझोगे गलती एक बेजुवान जानवर से हुई है और तुमें तो पता है छोटे छोटे कुटे कितने शरारती होते हैं उस चीज की सजा तुम सारे समाज को नहीं दे सकते तब ही भूत पे सरपंच की बातों का असर हो जाता है और वो समझ जाता है कि वो कलत कर रहा है शायद आप लोग ठी कह रहे हैं फिर सारे गाउवाले तांत्रिक के साथ मिलके उस लाश का संसकार कर देते हैं जिससे उसकी आत्मा को शांती मिल जाती है और फिर सारे गाउवाले खुशी खुशी रहने लगते हैं आकाश और राजू बहुत ही अच्छे दोस्त थे वो एक इंजिनेरिंग कॉलेज में पढ़ते थे यार देख मैंने न एक बहुत ही अच्छी मशीन बनाई है इससे हम भूतों को पकड़ सकते हैं क्या यार बकवास न कर तू देख तो सही इससे हम भूतों को पकड़ सकते हैं बेकार की बाते क्यों करता है हमारा फाइनल एयर है हमें एक अच्छा प्रोजेक्ट बनाना है इन बकवास मशीनों पर अपना टाइम वेस्ट ना कर देख प्रोफेसर आ रहे हैं मैं तुम्हारी मशीनों को चेक करता रहू ऐसे भी कोई मशीन बनती है क्या जाओ अपना काम करो सर आप इसे देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे तुम एक इंजीनियर बनने वाले हो इन छोटी छोटी मशीनों पर अपना समय बरबाद ना करके कुछ काम की चीज़े बनाओ जिससे तुम्हें फाइनल इयर के प्रोजेक्ट में मदद मिले वही तो कर रहा हूँ सर अच्छा चल के दिखाओ आकाश उस मशीन को चलाता है पर वो मशीन काम नहीं करती वो बहुत कोशिश करता है पर वो असफल रहता है राजू भी खड़ा हुआ ये सब देख रहा होता है इस मशीन में कुछ है भी? बेकार में तुमने मेरा भी समय बरबाद किया और अपना भी इतना समय अगर तुम पढ़ने में लगाते तो तुम्हारे काम आता अरे आकाश सुबह से ही इस मशीन को लेकर गूम रहा है तू क्या करेगा भूत पकड़के? उनकी शादी में नाचेगा क्या? बेकार में मेरा दिमाग मत खराब कर मेरी खोपड़ी पहले से ही हिली हुई है इतनी मुश्किल से ये मशीन बनाई और उसमें कोई भी इंट्रस्ट ही नहीं ले रहा है बनाना है तो ढंकी मशीन बना जब भूत होते ही नहीं तो उस मशीन का क्या फाइदा? भूत होते हैं और मैं ये साबिद करके रहूँगा अब अपने दिमाग को ठंडा कर और लस्सी पीने चल आकाश और राजू लस्सी पीने के लिए चल पड़ते हैं पर आकाश अपनी बनाई हुई मशीन से इतना परिशान हो जाता है कि वो उस मशीन को कूडे के धेर में डाल देता है और राजू के साथ चला जाता है तुने मशीन कूडे में क्यों डाल दी? जब तुम्हें इस मशीन पर विश्वास ही नहीं है और ये चलती ही नहीं है तो इसका क्या फाइदा? उसकी जगे कूडे घर में ही है आकाश और राजू उस मशीन को भूल जाते हैं और लस्सी पीना शुरू कर देते हैं तब ही उसके होटों पर लस्सी लग जाती है जिसे देखकर राजू तेजी से हसता है ये ले तु अभी सही बुड़ा हो गया मतलब? देख तेरी सफेद मूचे आ गई है दोनों खिल खिला कर हस पड़ते हैं फिर जब वो लस्सी पीकर वहां से निकल रहे होते हैं तब ही उनकी नजर रोड पर बैठे एक जाड़ फूप करने वाले आदमी पर पड़ती है तुझे मशीन बनाने की जरूरत ही क्या थी? ये मशीन है ना? ये बूतों को पकड़ लेती है अगर तुझ मशीन बनाएगा तो बेचारे इन ज़ाड़ फूप वाले बाबाओं का क्या होगा? ये तो जूला चाप बाबा है ये भला बूतों को क्या पकड़ेगा? आकाश उस मशीन को भूल जाता है पर पता नहीं क्यूं राजू को उसमें रुची पैदा हो जाती है वो रात भर सो नहीं पाता और आधी रात को उठकर खड़ा होता है और उस कचरे के डिब्बे के पास पहुचता है इस मशीन को मैं ऐसे ही बरबाद होने नहीं देना चाता मैं इसको पूरा करूँगा और सच में एक भूत पकड़ने वाली मशीन बनाऊंगा अगर ये प्रोजेक्ट पूरा हो गया तो मैं उन भूतों की मदद करूँगा जो मुसीबत में है राजू उस नशे में दिन रात लगा रहता है और उसे एक नया रूप दे देता है और वो सच में भूत पकड़ने वाली मशीन बन जाती है वो भागता हुआ आकाश के पास जाता है ये देख तेरे इस प्रोजेक्ट को मैंने पूरा कर दिया है अब ये सच में एक भूत पकड़ने वाली मशीन बन गई है चल जल्दी चल मेरे साथ मुझे नहीं जाना अब मुझे भूतों में कोई इंटरस्ट नहीं है चलना यार एक बार चल मेरे साथ आकाश और राजू जब उस मशीन के पास पहुचते हैं तो उसे ध्यान से देखते हैं तब ही उसकी एक हरी लाइट जलने लगती है आकाश इसका मतलब यहां पर कोई भूत है हमें उसका पता लगाना होगा देख इसकी हरी लाइट जल रही है और बीप भी बज रही है इसका मतलब यही है कि यहां भूत है हमें उसे पकड़ना होगा चल जल्दी चलते हैं उस भूत के पीछे दोनों उस मशीन की मदद से चलते जाते हैं वहाँ बहुत घंखोर अंधिरा होता है बीब भी तेज होती चली जाती है वो उस बीब के पीछे पीछे चलते जाते हैं और उस जंगल में पहुच जाते हैं उस जंगल में पहुचते ही मशीन पर लगे कैमरे में बहुत सारे भूत नजर आते हैं अरे ये मशीन तो सच में काम कर रही है देख यहाँ पर कितने सारे भूत है भूतों की मंडली जमा हुई है चुप रहे हैं अगर उन्होंने हमारे आवास सुन ली तो वो हमें खा जाएंगे तबी उन भूतों में से एक भूत समझ जाता है कि आकाश और राजू उसका पीछा कर रहे हैं वो उस कैमरे की मदद से उनसे बोलता है तुम तुनों क्या करने आए हो हम लोगों की दुनिया में चले जाओ यहाँ से नहीं तो बहुत भारी पड़ेगा हमारी मशीन ने आप लोगों का पता बताया है हम आप से बात करना चाहते हैं हम तुमारी इंसानों की दुनिया से अलग है तुम हम से बात करके क्या करो गई इस मशीन से तुम क्या साबित करना चाहते हो क्यो हमें परिशान कर रहे हो हम तुम इंसानों से अलग हैं हमने ये भूत पकड़ने वाली मशीन बनाई है हम तुमें कोई हानी नहीं पहुचाना चाते बलकि हम इस मशीन की मदद से तुम लोगों तक पहुच कर तुम्हारी मदद करना चाते हैं हम चाहते हैं कि तुम सब हमें बताओ कि तुम्हारी मुक्ती का मार्ग क्या है और हम तुम्हारी मदद करें और तुम्हें इस भूत योनी से मुक्ती दिलाएं हम जानना चाते हैं कि तुम्हारी मौत कैसे हुई तुम्हारी कोई इच्छा जो अधूरी रह गई हो हम वो पूरी करेंगे कोई बात जो तुम अपने परिवार से कहना चाते थे या कुछ करना चाते थे और अचानक से तुमारी मौत हो गई, हम वो सब पूरा करेंगे भूत आकाश और राजू के समझाने पर समझ जाता है और वो एक-एक करके अपनी सारी समस्याएं बताता है और राजू और आकाश उनकी मदद करते हैं जिसकी वजह से उन्हें मुक्ती मिल जाती है तब ही वहां एक रवी किशन नाम का भूत आता है और वो कहता है तुम सभी की समस्या दूर कर रहे हो ना, मेरी भी एक समस्या है, जब मैं जिन्दा था, तब मुझे एक रानी नाम की लड़की चाहिए थी, जिसको पाने के चक्कर में मेरी माथ हो गई, अब अगर तुम मुझे वो दिला सकते हो, तो मैं तुम्हें मान जाऊंगा नहीं आकाश, तुम इसकी बातों को मत मानना, ये अपने समय का बहुत बड़ा गुंडा था, ये लड़कियों की जिन्दकी बरबाद कर देता था, तब रानी नाम की लड़की ने अपनी जान बचाने के लिए इसका कतल कर दिया था, अब ये उससे बदला लेना चाहता है तुम तो बहुत गंदे भूत हो, हम तुमारी मदद नहीं कर सकते, आकाश के मना करने पर रवी किशन को कुस्सा आ जाता है, और वो आकाश पर हावी होने लगता है, तभी सबी भूत, जिनकी भी आकाश ने मदद की थी, सब रवी किशन को अपनी शक्तियों से भस्म कर दे जाते हैं, और आकाश और रवी की मदद से सभी मुक्त हो जाते हैं।